तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं, आपके पास पुराने सिक्के या नोट हैं, आपको उसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं national integration राष्ट्रीय एकता के दो रुपये के ऐसे सिक्कों के बारे में जो कि 1990 से लेकर 2004 तक इशू किए गए थे। ऐसे दो रुपये के सिक्के कलेक्शन के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। कलेक्शन के लिए हमेशा वही सिक्के अच्छे होते हैं जो कि रेयर की कैटेगरी में आते हैं, स्केयर की कैटेगरी में आते हैं, क्योंकि आगे जाकर इनकी वैल्यू भी बढ़ती है और आपके कलेक्शन की वैल्यू भी बढ़ती है। ऐसे सिक्के आपको अपनी कलेक्शन में कॉइन होल्डर में रखने चाहिए पैक करके अच्छे से। कलेक्टर के लिए ऐसे सिक्के काफ़ी अच्छे होते हैं, लेकिन जो बेचने वालों को भी उनकी वैल्यू पता होनी चाहिए कि उनकी अभी मार्केट में क्या वैल्यू चल रही है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दो रुपये के national integration के सभी सिक्कों की वैल्यू बताऊंगा। दोस्तों, वीडियो बिना स्किप करे देखें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे 1990 का national integration राष्ट्रीय एकता का दो रुपये के सिक्के के बारे में। ये 1990 में इशू किया गया था। इसका मेटल Copper-Nickel है, वेट इसका 8 ग्राम है, साइज़ 28 एम एम, शेप है सर्कुलर। ये भारत की तीन मिनटों से इशू किए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें तीनों मिनट के सिक्के दोस्तों स्केयर की कैटेगरी में आते हैं। अगर वैल्यू की बात करें तो आपको वेरी फाइन से यूएनसी कंडीशन तक इनकी कीमत मिल सकती है पच्चीस रुपये से सौ रुपये। अब बात करते हैं उन्नीस सौ बानवे के दो रुपये के national integration के सिक्के के बारे में। इसका मेटल है Copper-Nickel, वेट है इसका छः ग्राम, साइज़ है इसका छब्बीस एम एम, शेप है इसकी इलेवन साइडेड। ये सिक्का दोस्तों उन्नीस सौ बानवे का भारत की चार मिनटों से ढाला गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद के दोस्तों इसमें कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। नोएडा मिंट का सिक्का दोस्तों इसमें रेयर की कैटेगरी का है, जिसकी वैल्यू आज की डेट में यूएनसी कंडीशन में चल रही है दो हज़ार रुपये। मैं आपको जिस भी कॉइन की वैल्यू बताऊंगा दोस्तों यूएनसी कंडीशन की बताऊंगा। अब बात करते हैं उन्नीस सौ तिरानवे के सिक्के की। ये सिक्का भी दोस्तों भारत की तीन मिनटों में ढाला गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इस तीनों मिनट के सिक्के दोस्तों कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। अगर कीमत की बात करें तो इनकी कीमत यूएनसी कंडीशन में आपको दे सकती है दस रुपये से लेकर बीस रुपये।
अब बात करते हैं उन्नीस सौ चौरानवे के सिक्के की। ये सिक्के भी दोस्तों भारत की चारों मिनटों से ढाले गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इसमें दोस्तों बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद कॉमन की कैटेगरी में आते हैं और नोएडा का सिक्का दोस्तों स्केयर की कैटेगरी में आता है। अगर नोएडा के सिक्के की बात करी जाए यूएनसी कंडीशन में तो आज की डेट में उसकी वैल्यू चल रही है सौ रुपये। अब बात करते हैं उन्नीस सौ पचानवे के दो रुपये के national integration के सिक्के की। तो दोस्तों ये सिक्के भी भारत की चारों मिनटों से ढाले गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इन चारों मिनट के दोस्तों सिक्के कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। कीमत की बात करें तो आपको मिल सकते हैं दस रुपये से बीस रुपये यूएनसी कंडीशन में। अब बात करते हैं उन्नीस सौ छियानवे के दो रुपये के सिक्के की। ये सिक्के भी दोस्तों भारत की चारों मिनटों से ढाले गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इसमें दोस्तों दो मिनट के सिक्के कॉमन की कैटेगरी में आते हैं, बॉम्बे और हैदराबाद के। स्केयर की कैटेगरी में आते हैं कलकत्ता और नोएडा के। अगर स्केयर की कैटेगरी के सिक्के की बात करें तो इसकी कीमत आपको मिल सकती है पचास रुपये से सौ रुपये यूएनसी कंडीशन में उन्नीस सौ छियानवे के दो रुपये के सिक्के की। अब बात करते हैं उन्नीस सौ सत्तानवे के दो रुपये के सिक्के की। ये सिक्के दोस्तों भारत की तीन मिनटों से ढाले गए थे और एक इसमें विदेशी मिंट है, विदेशी मिंट सिक्योल है, उसका सिक्का दोस्तों कॉमन की कैटेगरी में आता है। बाकी तीनों मिंट के सिक्के दोस्तों स्केयर की कैटेगरी में आते हैं। इन तीनों सिक्कों की अगर वैल्यू की बात करें उन्नीस सौ सत्तानवे की तो आपको मिल सकते हैं इसके बीस रुपये से लेके तीस रुपये यूएनसी कंडीशन में। अब बात करते हैं दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठानवे के सिक्कों की। ये सिक्के छः मिनटों से ढाले गए थे, चार मिनटें इसमें इंडिया की है, दो मिनट इसमें विदेशी मिंट है। भारत की चारों मिनटों से बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा और विदेशी मिंट साउथ अफ्रीका और सिक्योल। विदेशी मिंट के सिक्के दोस्तों इसमें कॉमन की कैटेगरी में आते हैं और भारत की दो मिनट के सिक्के इसमें स्केयर की कैटेगरी में आते हैं, बॉम्बे और हैदराबाद। इन सिक्कों की यूएनसी कंडीशन है तो इसके आपको मिल सकते हैं पंद्रह रुपये से लेकर तीस रुपये बॉम्बे और हैदराबाद मिंट के सिक्कों के। अब बात करते हैं उन्नीस सौ निन्यानवे के दो रुपये के सिक्कों की। दोस्तों ये सिक्के भी पाँच मिनटों से ढाले गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा और लंदन। लंदन मिंट दोस्तों विदेशी मिंट है। इन पांचों मिंट के सिक्के कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। अगर इनकी वैल्यू की बात करें तो आपको यूएनसी कंडीशन में मिल सकते हैं बीस रुपये। अब बात करते हैं सन 2000 के सिक्कों की। ये सिक्के भी दोस्तों पाँच मिनटों से ढाले गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा और मॉस्को। मॉस्को मिंट विदेशी मिंट है। इन पांचों मिंट के सिक्के भी दोस्तों कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। ये सिक्के आपको दे सकते हैं यूएनसी कंडीशन में बीस रुपये।
अब बात करते हैं 2001 के दो रुपये के सिक्के के बारे में। ये सिक्के भारत की चार मिनटों से ढाले गए थे। चारों मिनट के सिक्के दोस्तों इसमें कॉमन की कैटेगरी के हैं। यूएनसी कंडीशन में आपको इनके मिल सकते हैं पंद्रह रुपये से लेकर बीस रुपये। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो आप इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर मेरे चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अब बात करते हैं सन 2002 के दो रुपये के national integration के सिक्के के बारे में। ये सिक्का भी दोस्तों भारत की चार मिनटों से ढाला गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इसमें कॉमन की कैटेगरी में तीन मिनटें आती है, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, लेकिन नोएडा मिंट इसमें स्केयर की कैटेगरी में है। ये सिक्का आपको दे सकता है यूएनसी कंडीशन में सौ रुपये नोएडा मिंट का सन 2002 का। अब बात करते हैं 2003 के दो रुपये के national integration के सिक्के के बारे में। ये भारत की चार मिनटों से ढाले गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इन चारों मिनट के सिक्के दोस्तों कॉमन की कैटेगरी में आते हैं। अगर कीमत की बात करें तो आपको इसके मिल जाएंगे यूएनसी कंडीशन में पंद्रह रुपये से लेकर बीस रुपये। दोस्तों जितने भी सिक्कों की मैं आपको कीमत बता रहा हूं वो यूएनसी कंडीशन की कीमत बता रहा हूं। अब बात करते हैं सन 2004 के दो रुपये के national integration के सिक्के के बारे में। ये सिक्के दोस्तों तीन मिनटों से डाले गए थे भारत की, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें बॉम्बे का सिक्का दोस्तों स्केयर की कैटेगरी में आता है। अगर उसकी कीमत की बात करें तो आपको मिल सकते हैं पच्चीस रुपये यूएनसी कंडीशन में। और हैदराबाद मिंट का सिक्का भी दोस्तों इसमें स्केयर की कैटेगरी में आता है, उसमें आपको यूएनसी कंडीशन में मिल सकते हैं पचास रुपये से लेकर सत्तर रुपये। कलकत्ता मिंट का सिक्का दोस्तों इसमें रेयर की कैटेगरी में आता है, यूएनसी कंडीशन में उसके आपको मिल सकते हैं एक हज़ार रुपये से लेकर बारह सौ रुपये। ये वो जानकारी है अगर आपके पास भी दो रुपये के काफ़ी सारे सिक्के पड़े हैं, चिल्लर पड़ी है काफ़ी सारी, अगर आपको उनमें देखना है कौन सा सिक्का वैल्यूबल है, ऐसे सिक्के उनमें तलाश करें। अगर आपके पास उनमें नोएडा मिंट का उन्नीस सौ बानवे का दो रुपये का सिक्का है तो आप उसको संभाल कर रखें, उसकी आपको अच्छी कीमत मिल जाएगी। और सन 2004 का कलकत्ता मिंट का सिक्का भी अगर आपको मिलता है उन सिक्कों में तो उसकी भी आपको अच्छी कीमत मिल जाएगी, वो भी आप संभाल कर रखें।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।